मैं Surjan Singh एक बार फिर से आप सभी का डॉक्टर देवेंद्र पाल सरस्वती विद्या मंदिर के एजुकेशनल यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। और प्यारे विद्यार्थियों, आज हम पढ़ने वाले हैं कक्षा सात की सामाजिक विज्ञान में इतिहास का पांचवा अध्याय, सल्तनत का विघटन। सल्तनत का विघटन आप सबको पता है हम क्या पढ़ रहे हैं। हम कक्षा से सेवन्थ की सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत इतिहास उपविषय इतिहास में पढ़ रहे हैं दिल्ली सल्तनत का इतिहास। दिल्ली सल्तनत के इतिहास में पांच वंशों का वर्णन किया गया है, जिनमें हम तीन वंशों के बारे में पढ़ चुके हैं। हम कौन-कौन से वंश के बारे में पढ़ चुके हैं? हम गुलाम वंश के बारे में पढ़ चुके हैं, हम खिलजी वंश के बारे में भी पढ़ चुके हैं। इसमें पांच वंशों का वर्णन किया गया है, जिसमें हम गुलाम वंश, खिलजी वंश और तुगलक वंश, इन तीन वंशों के बारे में हम पढ़ चुके हैं। और आज हम यहाँ पर अध्ययन करने वाले हैं चौथे और पांचवें वंश का, सैयद वंश और लोदी वंश। आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम दिल्ली सल्तनत का इतिहास के अंतर्गत पढ़ने वाले हैं सैयद वंश और लोदी वंश के बारे में। लोदी वंश के बारे में तो पिछली वीडियो में हमने पढ़ा था किसके बारे में? तुगलक वंश के बारे में, जिसका संस्थापक कौन था? गयासुद्दीन तुगलक। उसका बेटा कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक। उसके बाद उसका भतीजा कौन बैठा? फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक के बाद तुगलक वंश के जितने भी वंशज थे वो सब अयोग्य और शक्तिहीन शासक थे। और तुगलक वंश के अंतिम शासक नसरुद्दीन महमूद तुगलक के बाद दिल्ली सल्तनत के इतिहास में दिल्ली पर किसका शासन स्थापित हुआ? सैयद वंश का। कौन से सन में? 1414 से लेकर और 1451 तक। तो यानी तुगलक वंश के बाद दिल्ली में सैयद वंश का शासन स्थापित हुआ और ये सैयद वंश का जो शासन रहा वो 1414 से लेकर 1451 तक रहा। अब सैयद वंश की स्थापना किसने की, सैयद वंश का प्रथम शासक कौन बना, उसके बारे में हम जानते हैं। देखिए, सैयद वंश की का जो संस्थापक था वो था खिज्र खां। सैयद वंश का संस्थापक था खिज्र खां। खिज्र खां के बारे में हमने पिछली वीडियो में बताया था। जिस समय नासिरुद्दीन महमूद तुगलक भारत में दिल्ली के गद्दी पर बैठे हुए थे, उस समय तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में तैमूर लंग, तैमूर लंग का आक्रमण हुआ था। और तैमूर लंग ने क्या किया था कि दिल्ली में खूब लूटमार की थी, लेकिन उसका उद्देश्य दिल्ली पर शासन करना नहीं था। उसने दिल्ली में लूटमार करने के पश्चात, ठीक, वो यहाँ से जाते समय उसने क्या किया, उसका एक सहयोगी था, तैमूर का सहयोगी कौन था? खिज्र खां। तो दिल्ली से जाते जाते समय उसने क्या किया, खिज्र खां को पंजाब का गवर्नर, पंजाब का शासक नियुक्त किया।
जब तैमूर लंग यहाँ से गया तो वो क्या किया उसने, वह खिज्र खां को पंजाब का शासक नियुक्त कर कर गया। उस समय दिल्ली की गद्दी पर कौन बैठे हुए? तुगलक वंश के शासक। जब तुगलक वंश का अंतिम शासक नासिरुद्दीन महमूद के बाद खिज्र खां ने क्या कर लिया, दिल्ली पर आक्रमण करके दिल्ली पर अपना अधिकार कर लिया। और सन 1414 में, सन 1414 में खिज्र खां कौन बन गया? खिज्र खां दिल्ली का शासक बन गया। सन 1414 में खिज्र खां क्या बना? दिल्ली का शासक। खिज्र खां दिल्ली का शासक बन गया सन 1414 में। और किसकी नींव डाली? सैयद वंश की नींव डाली। देखिए, अब तक जो दिल्ली में जो शासन चल रहा था वो तुर्कों का शासन चल रहा था, लेकिन ये जो खिज्र खां थे, जो सैयद वंश के जो लोग थे, ये अपने आप को पैगंबर का वंशज मानते थे। पैगंबर कौन? पैगंबर इस्लाम धर्म के प्रवर्तक हजरत मोहम्मद साहब। ये अपने आप को पैगंबर का वंशज मानते थे। इसलिए इसके बाद जो शासन हुआ है, यानी कि जब से खिज्र खां का शासन आया तब से ये मानिए कि दिल्ली में तुर्कों का शासन खत्म हो गया। लेकिन ये अपने आप को पैगंबर का वंशज तो मानते थे, लेकिन ये कभी स्पष्ट नहीं कर पाए कि ये किस प्रकार से पैगंबर के वंशज हैं। खैर कोई बात नहीं। सन 1414 में खिज्र खां दिल्ली का शासक बना और 1414 से लेकर 1421 तक वो क्या करता रहा? दिल्ली पर शासन करता रहा। खिज्र खां ने कभी भी अपने आप को दिल्ली का शासक यानी सुल्तान के रूप में नहीं माना। ये खिज्र खां की एक बहुत बड़ी विशेषता रही कि उसने अपने आप को कभी भी दिल्ली के सुल्तान के रूप में स्वीकार नहीं किया। वो अपने आप को क्या मानता था? उसने खिज्र खां ने अपने आप को रैयत ए आला की उपाधि प्रदान की। रैयत ए आला। तो खिज्र खां ने अपने आप को रैयत आला की उपाधि प्राप्त क्यों की, क्यों प्रदान की? एक खिज्र खां को पंजाब का शासक किसने बनाया था? तैमूर लंग ने। और खिज्र खां जब दिल्ली का शासक बन गया, लेकिन वो अपने आप को तैमूर लंग के प्रतिनिधि के रूप में ही उसने अपने आप को शासक माना। जिस समय खिज्र खां दिल्ली का शासक था, उस समय तैमूर लंग का एक वंशज शाहरुख मध्य एशिया में शासन कर रहा था। तो खिज्र खां ने अपने आप को शाहरुख का प्रतिनिधि मानकर, शाहरुख का प्रतिनिधि मानकर दिल्ली पर शासन किया और वह हमेशा तैमूर लंग के वंशजों का क्या बना रहा? वफादार बना रहा। और उसने जो शासन किया वो रैयत आला के रूप में अपने आप शासन किया, अपने आप को सुल्तान घोषित नहीं किया। लेकिन किसके बाद? खिज्र खां के बाद उसका पुत्र मुबारक शाह 1421 में दिल्ली की गद्दी पर बैठा। लेकिन मुबारक शाह ने अपने आप को रैयत आला की उपाधि से नहीं स्वीकार किया। उसने मुबारक शाह ने अपनी उपाधि मानी सुल्तान, दिल्ली का सुल्तान। मुबारक शाह ने अपने आप को दिल्ली का सुल्तान घोषित किया और 1421 से लेकर 1434 तक, 1421 से लेकर 1434 तक दिल्ली पर शासन किया। उसके पश्चात मुबारक शाह का एक भाई था फरीद खान। फरीद खान फरीद खान शासक नहीं बना दिल्ली का, फरीद खां कभी भी शासक नहीं बन सका। लेकिन मुबारक शाह के पश्चात फरीद खां का बेटा कौन? मोहम्मद शाह। सन 1434 में क्या बना? दिल्ली का शासक बना। और ये 1434 से लेकर 1443 तक दिल्ली का सुल्तान रहा। किसका बेटा था? फरीद खां का बेटा। फरीद खां कौन था? फरीद खां था मुबारक शाह का भाई। तो इस प्रकार मुबारक शाह का भतीजा कौन? मोहम्मद शाह दिल्ली का शासक बना सन 1434 ईस्वी में और 1443 तक उसने शासन किया। उसके पश्चात इसका बेटा आलम शाह सन 1443 से 1451 तक, 1443 से 1451 तक दिल्ली का शासक रहा। और इस प्रकार आलम शाह के साथ ही खत्म हो गया क्या? सैयद वंश। यानी यहाँ पर सैयद वंश का अंत हो गया। आलम शाह के साथ ही सैयद वंश का अंत हो गया और ये चौथा वंश भी समाप्त हो गया। चौथे वंश के बाद दिल्ली का शासक जो आया वो किसने किया? लोधी वंश ने। अब आप बताते हैं लोधी वंश के बारे में। तो सैयद वंश के बाद पांचवा वंश आता है लोधी वंश। देखिए लोधी वंश कब से स्टार्ट हुआ? चौदह सौ इक्यावन से लेकर 1526 तक रहा लोधी वंश। और लोधी वंश का संस्थापक कौन था? बहलोल लोधी। लोधी वंश का संस्थापक था बहलोल लोधी। सैयद वंश के पश्चात दिल्ली के अमीरों ने बहलोल लोधी को दिल्ली के शासन पर शासन के लिए आमंत्रित किया और उसे दिल्ली के सिंहासन पर बैठाया। बहलोल लोधी ने बहलोल शाह गाजी, बहलोल लोधी बहलोल शाह गाजी के नाम से दिल्ली के सिंहासन पर बैठा था, बहलोल शाह गाजी। तो एक बात हमारे समझ में आ रही है कि बहलोल लोधी ने सन चौदह सौ इक्यावन में लोधी वंश की स्थापना की और बहलोल लोधी जब सिंहासन दिल्ली के राजगद्दी पर बैठा था तो वो बहलोल शाह गाजी के नाम से दिल्ली के सिंहासन पर बैठा। बहलोल लोधी ने अपने शासन काल में एक सिक्का चलाया था, बहलोल सिक्का।
बहलोल लोदी ने अपने शासन काल में एक मुद्रा चलाई थी, बहलोल सिक्का। और ये बहलोल सिक्का दिल्ली में मुगलों के शासक अकबर के शासन से पहले तक, अकबर के शासन से पहले तक ये सिक्का मुद्रा के रूप में चलता रहा। कौन सा सिक्का? बहलोल सिक्का, जो किसने चलाया था? बहलोल लोदी ने चलाया था। बहलोल लोदी के पश्चात बहलोल लोदी ने सन चौदह सौ इक्यावन से चौदह सौ नवासी तक दिल्ली का सुल्तान बना रहा। चौदह सौ नवासी तक दिल्ली पर शासन किया और चौदह सौ नवासी के बाद बहलोल लोदी का पुत्र कौन? सिकंदर लोदी सन चौदह सौ नवासी में दिल्ली के सिंहासन पर बैठा। तो सिकंदर लोदी कौन सी सन में दिल्ली की राजगद्दी बैठा? चौदह सौ नवासी में। देखिए, सिकंदर लोदी जो था वो लोदी वंश का सबसे ज्यादा शक्तिशाली शासक था। सिकंदर लोदी जो था वो लोदी वंश का सबसे ज्यादा शक्तिशाली शासक था। इसने क्या किया? इसने सबसे पहला काम तो ये किया कि इसने एक नए नगर की स्थापना की। कौन सा? जिसका नाम जानते हैं हम आगरा। बहलोल लो, सिकंदर लोदी ने, सॉरी, सिकंदर लोदी ने एक नए नगर की स्थापना की आगरा की। कौन सी सन में? 1504 ईस्वी में। 1504 ईस्वी में सिकंदर लोदी ने आगरा की स्थापना की और 1506 ईस्वी में आगरा को क्या बनाया? अपनी राजधानी। उसने 1506 ईस्वी में आगरा को अपनी राजधानी बनाया। किसने? सिकंदर लोदी ने। अभी आपसे बताया गया कि सिकंदर लोदी कौन था? इस वंश का सबसे ज़्यादा शक्तिशाली शासक था। उसने अनेक युद्ध लड़े और सभी युद्धों में सफलता प्राप्त की। सिकंदर लोदी में एक विशेषता और थी, ये साहित्य प्रेमी भी था। सिकंदर लोदी था वो साहित्य प्रेमी भी था। इसने अनेक ग्रंथों का अनुवाद फारसी भाषा में कराया। सिकंदर लोदी ने अनेक ग्रंथों का अनुवाद किसमें कराया था? फारसी भाषा में। फारसी भाषा में अनेक ग्रंथों का अनुवाद कराया। सिकंदर लोदी ने एक काम और किया था। क्या? सिकंदर लोदी ने भूमि में सुधार हेतु और राजस्व में सुधार हेतु एक माप, भूमि को मापने का एक यंत्र बनाया, गज ए सिकंदरी। उसने गज ए सिकंदरी भूमि भूमि को मापने के लिए और राजस्व बढ़ाने के लिए उसने गजे सिकंदरी चलाया। और ये गजे सिकंदरी कितने इंच का होता था? तीस इंच का। तीस इंच का गज ए सिकंदरी चलाया। इस प्रकार सिकंदर लोदी ने अपने शासनकाल में अनेक नए नए कार्य किए। सिकंदर लोदी के बाद उसका पुत्र इब्राहिम लोदी सन 1517 ईस्वी में दिल्ली के सिंहासन पर बैठा। कौन सी सन में? 1517 ईस्वी में। ये किसका पुत्र था? सिकंदर लोदी का। तो सिकंदर लोदी का पुत्र इब्राहिम लोदी 1517 ईस्वी में दिल्ली के शासन पर बैठा, दिल्ली की राजगद्दी पर बैठा। लेकिन सिकंदर लोदी जो था वो बहुत ज़्यादा शक्तिशाली शासक नहीं था, वो थोड़ा शक्तिहीन शासक था। और इसी कारण दिल्ली के अमीरों ने सन 1526 ईस्वी में क्या किया, बाबर को, काबुल के बादशाह बाबर को दिल्ली में आमंत्रित किया, दिल्ली की राजगद्दी पर बैठने के आमंत्रित किया। और बाबर का और इब्राहिम लोदी का कौन सी सन में? 21 अप्रैल 1526। बाबर और सिकंदर लोदी का 21 अप्रैल 1526 में पानीपत के मैदान में हुआ युद्ध। पानीपत के मैदान में इब्राहिम लोदी और बाबर का युद्ध हुआ पानीपत के मैदान में 1526 में, जिसमें क्या किया, बाबर ने सिकंदर लोदी को मार दिया युद्ध के दौरान ही, युद्ध में ही बाबर ने सिकंद वो सॉरी सिकंदर लोदी नहीं, माफ कीजिएगा, इब्राहिम लोदी, बाबर ने इब्राहिम लोदी को युद्ध के दौरान ही मार दिया। इस प्रकार इब्राहिम लोदी को मारकर सन 1526 में दिल्ली की राजगद्दी पर का कब? 1526 में कौन बना यहाँ का बादशाह? बाबर। बाबर दिल्ली का शासक बना। तो सन 1526 में जो सल्तनत दिल्ली में सल्तनत शासन चल रहा था वो समाप्त हो गया और दिल्ली में शासन किसका हो गया? मुगलों का शासक बाबर का शासन स्थापित हो गया। इस प्रकार जो पांच वंशों का हमने वर्णन किया, पांच वंशों का शासन इस प्रकार अंत हो गया। और इस प्रकार हमने पढ़ लिया दिल्ली सल्तनत का इतिहास। सभी बच्चे वीडियो, सभी वीडियो को ध्यान से देखें, लाइक करें, शेयर करें और जो नोट्स तुम्हें दिए जाते हैं उसको साफ-साफ अपनी कॉपी में, नोटबुक में पूरे करते रहें। धन्यवाद।